अगर आपको 10 लाग के अंदर एक अच्छी SUV कार लेनी है और आप confused हो तो यह वीडियो खास मैंने आप लोगों के लिए बनाया है क्योंकि 10 लाग के अंदर बहुत सरी कारे आती है और बहुत सरा confusion भी रहता है कि कौन से कार के साथ जाए तो यहाँ पर इस वीडियो के अंदर म उन 5 कारों के बार में डिटिल में बात करूंगा जो कि अच्छी SUV कारे आती है 10 लाग के अंदर इनकी on-road कीमत 10 लाग के अंदर आपको देखने हो मिल जाएगी इनके अंदर अच्छे खासे features offer करे जाता है इंटेर में इनका exterior का look भी काफी अदर कमाल कर रहेगा इसके वीडियो एक-दो दिन के अंदर आ जाएगा और आपने अभी तक चानल को सब्सक्राइब नहीं कियाते हैं और करते जानों को सब्सक्राइब और बहुत जादा पसंद किया जाता है और इसको सेफटी में 4 स्टार रेटिंग्स में मिले हैं इसके अंदर मारती कंपने ने सि इसके अंदर डीजल इंजिन दिया जाता था तो इसके अंदर अब आपको सिर्फ पेट्रोल इंजिन मिलने माला है जो कि है 1.5 लिटर 4 सिलेंडर पेट्रोल इंजिन जो कि अच्छी कैसी पावर और पूट्पूट प्रोड्यूस कर लेता है मारती तो सब्सक्राइब ब्रे इसके अंदर भी काफी कमाल के फीचर्स ओफर करे गए है लेकिन टाटा पंच का जो टॉप वीरेंट है उसकी कीमत थोड़ी से ज्यादा है उसकी कीमत में आपको बाकी कारे मिल जाएंगी तो यहाँ पर मैं आपको टाटा पंच का टॉप मॉडल रिकमेंट नहीं करूँग उनके अंदर अचिका से फीचर्स ओफर करे गए है और उनको लेने के लिपको एडिशनली थोड़ी से पे से पे करने पड़ेंगे वही टाटा पंच के अंदर 1.2 लीटर 3 सिलेंडर रिवर्ट्रन पेट्रोल इंजिन का इस्तमाल किया हुआ है जो के अच्छी कासी पावर उटपुट प्रड्यूस कर लेता है टाटा पंच की कीमत इंडियन माकेट में शुरू होती है 5.49 लाक रुपीस से 22 मोडल की एक शुरम प्राइज और इसका टॉप मोडल 9.09 लाक रुपीस तक चला जाता है और रिसनली टाटा पंच का क्राश टेस्ट किया गया है गलोबल एंड़ के दौरा तो यहाँ पर टाटा पंच को 5 स्टा रीटिंग्स भी मिले है तो यहाँ पर टाटा पंच सेफेस्ट कार है यह भी काफियत कमाल की बात है जो थर्ड पोजिशन पर कार रहा थी है जो कि आप कंसिंडर कर सकते हैं अंडर 10 लाइक वह महिंद्रा के एक्सव थी 3W के अंदर थोड़े से लिमिटेट फीचर सबको मिलने वाले है लेकिन परफॉर्मंस की साब से और सेफ्टी की साब से एक्सवी 3W बहुत जदा आगे निकल जाती है कंपनी ने इसके अंदर एक पेट्रोल इंजिन और एक डीजल इंजिन का इस्तिमाल किया हुआ है ज इसके बेस मोडल की कीमत इंडेट में शुरू होती है 7.96 लाग रुपीज से और इसका टॉप मोडल 13.46 लाग रुपीज तक चला जाता है वही जो सेकेंड नंबर की काराती है जो कि आप कंसिर्डर कर सकते हैं अंडर 10 लाग वो है टाटा के नेक्सॉन टाटा नेक्सॉन को बी सेफ्टी में 5-star रेटिंग्स मिले हैं इसके अंदर भी काफी कमाल के फीचर्स आफर करे गए हैं टाटा कंपने नेक्सॉन के अंदर एक पेट्रोल इंजिन और एक डीजल इंजिन का इस्तमाल किया हुआ है जैसे के इसके अंदर 1.2 लीटर टर्बो चार्ज रिवोट् दे दीती है डीजल इंजिन के साथ तो आपको अच्छा कासा माइलेज मिलने वाला है डीजल इंजिन के साथ अगर मैं कीमत की बात कुरूँ तो टाटा नेक्स आउन का बेस मोडल इंडियन माकेट में शुरू होता है 7.29 लाग रुपीज से और इसका टॉप मॉडल लगब 11 लाग रुपे तक चली जाती है अलागी इस अगार को मैंने इसलिए इंक्लूड किया क्योंकि इसके बेस मोडल के अंदर अल्मोस्ट बहुत सारी फीचर्स आफर करे गये है जैसे कि टचस्क्रीन एंफोर्टमन सस्थिम हो गया इंटरेर में इसके अलावा प्रीमियों गे इसके अगर मैं इंजन स्पसाफिकेशन के बात करो तो कमपने ने इसके अंदर दो पेट्रोल इंजन का इस्तमाल किया हुआ है जैसे कि 1.3 लिटर त्री सिलेंडर पेट्रोल इंजन इसके अंदर आपको देखने को मिल जाएगा इसके अलावा 1.5 लिटर और नचरली इंफोमेशन नहीं है लेकिन जब भी इसका माइलिज सामय निकल कर आ जाएगा मैं उसके उपर अलग सब वीडियो बना दूँगा उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करके बल नोटिफिकेशन को और रखना है तो यहाँ पर यह पार्च कारे आपके लिए बेस्ट आप्शन साबीत हो सकती है अंडर 10,00,000 हाला कि मजेस्टर की कीमत थोड़ी से आपको ज्यादा देने पड़ेंगी बेस मॉडल के लिए लेकिन उसके अंदर आपको अच्छे करसे फीचर्स भी देखने को मिल जाएंगे तो यहाँ पर यह पर यह पार्ट वन वीडियो था इसका पार्ट वीडियो बॉजल दिया जाएगा उसके अंदर में बाकी कारों को कवर कर लूँगा यह वीडियो अपने सभी दोसर के साथ और परिवारवल के साथ जरूरी शेयर कीजेगा था कि उनको भी पता जले कि 10,00,000 के अंदर कौन-कौन सी बेस्ट एसमेवी कारे आ